उत्तराखंड में विधानसभा चुनावों की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। जितनी गति से ये गिनती आगे बढ़ रही है, उतनी ही रोचकता बढ़ते जा रही है। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि हर पार्टी की तरफ से तरह तरह के पैंतरे देखे जा रहे हैं। पार्टियां अलग अलग हथकंडे अपना रही हैं। एक तरफ सत्ता में बैठी हुई पार्टी है जो चाहती है कि फिर लगातार दूसरी बार सरकार बनाकर रिकॉर्ड कायम करें, तो दूसरी तरफ विपक्ष है जो इस रिकॉर्ड को किसी भी कीमत पर बनने नहीं देना चाहता। दो पार्टियों के अलावा कई और राजनीतिक दलों की भी उत्तराखंड में एंट्री हो चुकी है। वैसे चुनावों से पहले तैयारियां कितनी भी कर ली जाएं, चुनावों का इतिहास कुछ भी कहता हो, मगर चुनाव के दिन मैदान पर उतरने वाले हर प्रत्याशी के पास बराबर मौका होता है। आज हम Voting Uttarakhand के नए एपिसोड में एक ऐसी सीट की बात करने वाले हैं जहां पर जनता ने अलग अलग पार्टियों को बराबर मौका दिया है। आज बात द्वाराहाट विधानसभा सीट की होगी। द्वाराहाट विधानसभा सीट से जहां पहले दो बार के चुनाव में उत्तराखंड क्रांति दल ने बाजी मारी, तो वहीं उसके बाद एक बार कांग्रेस और एक बार भारतीय जनता पार्टी के पाले में गेंद रही। वर्तमान में द्वाराहाट के विधायक भारतीय जनता पार्टी के महेश सिंह नेगी हैं। इस सीट का इतिहास रोचकता से भरा हुआ है। तो आइए जानते हैं आखिर द्वाराहाट में चुनावी समीकरण किस तरह का रहता है। 2002 चुनाव में द्वाराहाट से जीता UKKD। साल 2002 में हुए विधानसभा चुनाव में 30,048 वोटरों ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया। इस दौरान 7 प्रत्याशी चुनावी मैदान पर उतरे थे। जनता के समर्थन के साथ उत्तराखंड क्रांति दल के प्रत्याशी बिपिन चंद्र त्रिपाठी ने कांग्रेस के प्रत्याशी पूरन चंद्र को 4002 वोटों से हरा दिया। जहां बिपिन चंद्र त्रिपाठी को 11,114 वोट नसीब हुए, तो वहीं पूरन चंद्र को 7,112 वोटों से संतोष करना पड़ा। तीसरे नंबर पर भारतीय जनता पार्टी के बलवंत सिंह रहे, जिन्हें 6,495 वोट मिले। साल 2007 में फिर से UKKD ने मारी बाजी। साल 2007 में हुए विधानसभा चुनावों में 38,978 वोटरों ने चुनावी मैदान पर उतरे 7 प्रत्याशियों की चुनावी किस्मत का फैसला किया। इस बार फिर से द्वाराहाट की जनता ने उत्तराखंड क्रांति दल को जीत दिलवाई। 11,128 वोट लाकर उत्तराखंड क्रांति दल के प्रत्याशी पुष्पेश त्रिपाठी ने 8,573 वोट लाने वाले भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी सदानंद को 2,555 वोटों से हरा दिया। इन चुनावों में तीसरे नंबर पर निर्दलीय प्रत्याशी मदन सिंह रहे, जिन्हें 8,184 वोट मिले।
2012 में पहली बार द्वाराहाट से जीती कांग्रेस। साल 2012 के विधानसभा चुनावों में कुछ अलग हुआ। इस बार उत्तराखंड क्रांति दल द्वाराहाट सीट से हैट्रिक लगाने में कामयाब नहीं हो सका। द्वाराहाट की जनता ने अपना मन बदला और कांग्रेस के प्रत्याशी मदन सिंह बिष्ट को विधायक बना दिया। बता दें कि द्वाराहाट के कुल 45,576 मतदाताओं ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया था। 10 प्रत्याशियों में से चुनाव करके द्वाराहाट की जनता ने मदन सिंह बिष्ट को विजयी बनाया। मदन सिंह बिष्ट को 14,798 वोट मिले। उन्होंने 11,472 वोट लाने वाले उत्तराखंड क्रांति दल के प्रत्याशी पुष्पेश त्रिपाठी को 3,326 वोटों से हरा दिया। इस दौरान तीसरे नंबर पर भारतीय जनता पार्टी के नरेंद्र सिंह रहे, जिन्हें 11,096 वोट मिले। साल 2017 में बीजेपी के महेश नेगी बने विधायक। साल 2017 के विधानसभा चुनावों में एक बार बाजी फिर से पलटी। एक बार फिर द्वाराहाट की जनता ने हवा का रुख बदल दिया। द्वाराहाट से पहली बार भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को विधायक बनने का मौका मिला। बता दें कि इन चुनावों में 40,800 वोटरों ने वोट डाले थे, जबकि 10 प्रत्याशी चुनावी मैदान पर अपनी किस्मत आजमाने उतरे थे। भारतीय जनता पार्टी के महेश सिंह नेगी ने 6,593 वोटों के बड़े मार्जिन से कांग्रेस के प्रत्याशी और पूर्व विधायक मदन सिंह बिष्ट को हरा दिया। महेश सिंह नेगी को 20,221 वोट मिले तो वहीं मदन सिंह बिष्ट को 13,628 वोटों से संतोष करना पड़ा। बता दें कि 6,581 वोट लाने वाले उत्तराखंड क्रांति दल के पुष्पेश त्रिपाठी तीसरे नंबर पर रहे।